दोस्तों, आज के इस अमेजिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम शुरू कर रहे हैं HTML course और ये आपका HTML का पहला वीडियो है। अब अगर सबसे पहला सवाल हम HTML की सीरीज में करें तो क्या है कि HTML क्या है, HTML क्यों सीख रहे हो आप, क्या यूज है, क्या बेनिफिट है, इसकी जरूरत क्या है। तो इस पॉइंट को पहले हम कवर करते हैं। तो नॉर्मली आप कंप्यूटर स्क्रीन पे ध्यान दीजिए तो यहाँ पे लिखा हुआ है HTML, जिसका पूरा मतलब होता है Hyper Text Markup Language. इसके बाद जो दूसरा पोर्शन दिया है कि यूज ऑफ HTML, ये जो HTML आप सीख रहे हो इसका यूज क्या है। तीसरा टर्म बात करें कि why we are learning HTML, HTML हम सीख क्यों रहे हैं, हमारा फायदा क्या है इसे सीखने से। तो यहाँ पे एक छोटा सा जवाब दिया है कि HTML use to create web pages. अब ये चीज उतना अच्छे से क्लियर नहीं होगी, मैं आपको विद प्रैक्टिकल क्लियर करता हूँ। देखो, नॉर्मली एक सवाल का जवाब दो कि अगर आपको कोई भी वेबसाइट खोलनी है, चाहे वो यूट्यूब हो, फेसबुक हो या कोई सी भी वेबसाइट हो, तो आप क्या करते हो, आप सिंपल गूगल पे जाते हो और उसका जो नाम है या डोमेन है वो आप लिखते हो। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया सिंपल यूआरएल में जाके मैं लिख देता हूँ इवन स्टेप डॉट कॉम मैंने लिखा और लिखने के बाद कुछ इस तरीके से एक वेबसाइट का इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। अब यहाँ पे ध्यान देना, ये जितनी भी चीजें आपको नजर आ रही है, जितनी भी चीजें, जैसे मैं बात करूँ best education brand in India लिखा है, या फिर आप देख पा रहे हो ये लिखा है आर बेस्ट सर्विसेज, ये सारा डेमोन्स्ट्रेशन आप देख पा रहे हो, ये सब कुछ पॉसिबल हो पाता है HTML की मदद से। किसकी मदद से? HTML की मदद से। बेसिकली आपने दो टर्म सुनी होगी, एक होता है वेब डिजाइनिंग, एक होता है वेब डेवलपमेंट। इन चीजों को करने के लिए ये क्या होता है मैं क्लियर करता हूँ। किसी भी वेबसाइट को बनाने के लिए जो हमारी टर्म होती है वही है वेब डिजाइनिंग। अब अगर हम वेब डिजाइनिंग या डेवलपमेंट की बात करें तो यहाँ पे बेसिकली पांच मेन लैंग्वेज होती है। कौन से मैं आपको बताता हूँ। वो पांच मेन लैंग्वेज होती है। सबसे पहले होता है HTML, फिर होता है सीएसएस, तीसरी होती है जावास्क्रिप्ट, चौथा होता है पीएचपी और पांच होता है माई एसक्यूएल। इसके अलावा भी काफी सारी चीजें हैं, फ्रेमवर्क भी देखोगे आप, बूटस्ट्रैप भी देखोगे, बहुत सारी चीजें हैं। बट जो मेनली कंसीडर की जाती है इवन आपके कोर्स में या फिर अगर आप अपने कॉलेज की बुक सीरीज में भी देखो तो ये मेनली पांच चीजें आपको देखने को मिलती है, HTML, CSS, JavaScript, PHP और MySQL। तो बेसिकली हम बात करें कि कोई भी जो वेबसाइट आप देखते हो उस वेबसाइट पे जितना भी फ्रंट पोर्शन में आपको नजर आ रहा है, यहाँ पे ये जितना भी फ्रंट पोर्शन में आपको नजर आ रहा है, ये सब HTML की मदद से होता है। उसके बाद जो दूसरे टर्म की मैंने बात की थी जो था सीएसएस, जिसका मतलब होता है कास्केडिंग स्टाइल शीट। तो सीएसएस की मदद से जितनी भी एडिटिंग आप इस पे देख पा रहे हो, जैसे इसका कलर चेंज है, या फिर हम बात करें कि यहाँ पे हमने आइकन्स लगाए हुए हैं, या फिर ये स्लाइडर चल रहा है, तो ये सब चीजें जो पॉसिबल हो पाती है वो होता है सीएसएस की मदद से। अब ये बहुत सारी चीजें अब मैं आपको बताने लग जाऊं कि जावास्क्रिप्ट क्या है, पीएचपी क्या है, MySQL क्या है, तो इसी के ऊपर पूरा वीडियो खत्म हो जाएगा। बट आप ये समझ लो कि मेनली पांच लैंग्वेज होते हैं जिसकी मदद से एक वेबसाइट को फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों तौर पे आप डेवलप या डिजाइन कर सकते हो। ये चीज क्लियर रखो जो मैंने पांच लैंग्वेज आपको बताई। अब जो हम बात करें HTML, तो किसी भी वेबसाइट का जो फ्रंट पोर्शन होता है, किसी भी वेबसाइट का जो फ्रंट पोर्शन है, इस पे आपको जितनी भी चीजें दिख रही है ये सब बनता है HTML की मदद से। और उस फ्रंट पोर्शन पे जो कोई भी एडिटिंग अप्लाई करते हैं, जैसे आप देख पा रहे हो कि इस पे एडिटिंग अप्लाई हो रखी है, इसका कलर, आइकन या जो भी चीजें आप देख पा रहे हो, बैकग्राउंड, ये सब पॉसिबल होता है सीएसएस की मदद से। तो दो मेन चीजें होती है HTML and css, ये ज्यादा आप कॉम्बिनेशन में सुनते होंगे। तो HTML की मदद से एक फ्रंट क्रिएट किया जाता है और सीएसएस की मदद से उसी पे एडिटिंग अप्लाई की जाती है। इतना पोर्शन आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये चीज तो क्लियर हो गई होगी कि HTML क्या है। HTML का पूरा मतलब है Hyper Text Markup language, ऐसी लैंग्वेज जिसकी मदद से आप वेब पेजेस क्रिएट कर सकते हो। वेबसाइट पे जितने भी पेज आप देख पा रहे हो इन्हीं को हम वेब पेज बोलते हैं। तो HTML का यूज क्या है? HTML का यूज हम वेब पेजेस क्रिएट करने के लिए करते हैं। सो आई होप कि विद प्रैक्टिकल ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी कि अगर हम किसी भी वेबसाइट की बात करें तो उसका जितना भी फ्रंट पोर्शन है वो किसकी मदद से बनता है, HTML की मदद से। क्लियर? सो यहाँ पे जो हमारा पहला सेक्शन है वो तो क्लियर। दूसरा सेक्शन की अगर हम बात करें वेब डिजाइनिंग लैंग्वेजेस की, कि अगर आप किसी वेबसाइट को डिजाइन कर रहे हो या डेवलप कर रहे हो तो वहाँ मेन लैंग्वेज जो होती है वो पांच होती है, HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL। आज के टाइम में काफी सारी लैंग्वेज आ चुकी है, फ्रेमवर्क भी आ चुके हैं, तो वो भी अलग चीज है, बट आप उन्हें ऑप्शनल समझ लो, ये मेन है, इनका यूज आपको करना ही पड़ेगा, चाहे आपको डेटाबेस क्रिएट करना है या फिर अगर बैकएंड से डेटा उठाना है, ये सारी चीजों के लिए ये पांच चीजें जरूरी है। अब यहाँ पे आते हैं तीसरे टर्म पे। देखो ये चीज आपको क्लियर हो गई, HTML क्या है, HTML का यूज क्या है, ये सब जो भी ज्ञान की बातें हम करें, डेफिनेशन की बातें करें, वो क्लियर है। लेकिन अब हम आते हैं लर्निंग टाइम पे। तो लर्निंग टाइम पे दो चीजें होती है। एक होता है टेक्स्ट एडिटर, जहां पे आप किसी भी कोड को लिखते हो, चाहे HTML या CSS है जो भी है, तो उस लैंग्वेज को क्या करना पड़ेगा, पहले हमें लिखना पड़ेगा। तो लिखने के लिए हमें चाहिए होता है एक टेक्स्ट एडिटर। कुछ फेमस टेक्स्ट एडिटर है जिनको आप जानते होंगे, जैसे नोटपैड तो सबने सुना ही होगा, नोटपैड प्लस प्लस हो गया, सबलाइम हो गया, विजुअल स्टूडियो हो गया, इस तरीके से और भी है। तो ये बेसिकली होते हैं टेक्स्ट एडिटर, जहां पर आप कोड लिखते हो। उसके बाद उस कोड को एग्जीक्यूट करने के लिए हमें एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है, और यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म है वो है ब्राउजर। ये बहुत ही सिंपल है, आपके सिस्टम में ऑलरेडी मिलता है आपको, जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर मिलता है आपको, या फिर गूगल क्रोम रहता है, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, तो ये ब्राउजर होता है। तो मेनली हमें दो चीजें चाहिए, एक वो जगह चाहिए जहाँ पे हम कोड लिख सके, और एक वो जगह चाहिए जहाँ पे कोड को एग्जीक्यूट करके आउटपुट लाया जा सके। अब सिंपली हम भी क्या करते हैं कि एक टेक्स्ट एडिटर ओपन कर लेते हैं, जैसे नोटपैड प्लस प्लस से स्टार्ट करेंगे हम, और वहां पे कोड लिखेंगे और उसे एग्जीक्यूट करके देखेंगे कि उसका आउटपुट क्या आता है। अब नॉर्मली क्या करते हैं, हम विंडो आर करते हैं और यहाँ पे मैंने लिखा नोटपैड प्लस प्लस, ये मैंने लिखा। लिखने के बाद कुछ इस तरीके से फॉर्मेट आ गया, हम कंट्रोल एन करते हैं और एक ब्लैंक पेज जो है वो यहाँ पे ले लेते हैं। अब इसमें हमें करना क्या है, देखो मैं थोड़ी स्क्रीन यहाँ पे लार्ज कर देता हूँ। सबसे पहले हर एक लैंग्वेज का एक सिंटैक्स होता है, जैसे अगर आपने सी लैंग्वेज पढ़ी होगी तो उसका एक सिंटैक्स देखा होगा, कोई सी भी लैंग्वेज है तो उसका एक सिंटैक्स होता है। तो इसका जो सिंटैक्स है वो कुछ इस तरीके से है। सबसे पहले आप इस सिंटैक्स को समझो, यहाँ पे हमने लिखा और ये मैं सिंटैक्स यहाँ पे लिख रहा हूँ।
अब यहाँ पे आप नोटिस करो, मैंने मेनली कुछ चीजें यहाँ पे लिखी है। सबसे पहली चीज जो आप स्टार्ट कर रहे हो क्या है आपका HTML। तो ये तो हो गया HTML और इसको हमने यहाँ पे क्लोज किया। कोई भी टैग आप इसमें अगर डालते हो, इसे हम टैग बोलते हैं बेसिकली, तो ये हमारा यहाँ पे किस तरीके से होता है, लेस देन और ग्रेटर देन के अंदर ही आता है। एक यहाँ पे टैग की बात करें तो, तो इसको हमने स्टार्ट किया और ये सारी चीजें इसके अंदर आएंगी, उसके बाद इसका काम खत्म और इसको हमने यहाँ पे स्लैश देके इस तरह से बंद कर दिया। तो ये हो गया इस तरीके से HTML टैग यहाँ पे हमने डाला। उसके बाद यहाँ पे हम हेड टैग डालते हैं, जिसके अंदर आप टाइटल या फिर हम बात करें कोई बूटस्ट्रैप का लिंक हो गया, सीएसएस का लिंक हो गया, इसके अलावा और भी चीजें होती है जैसे टाइटल होता है, वो चीज हम इसके अंदर डालते हैं। इसके बाद जो सबसे मेन चीज होती है वो होता है बॉडी। जितनी भी वेबसाइट पे आपने चीजें देखी, कोई भी वेबसाइट ओपन करते हो उसमें जितनी भी चीजें आप देखते हो वो सारा कोड होता है बॉडी के अंदर। एक एग्जाम्पल मैं आपको शो करता हूँ। जैसे यहाँ पे अगर हम ध्यान दें तो यहाँ से बेस्ट एजुकेशन से लेके जितना आप नीचे तक देख रहे हो, ये सारा कोड जो लिखा गया है वो लिखा गया है इस टैग के अंदर, क्योंकि इस बॉडी टैग के अंदर ही सारा कोड आता है। ये जितनी भी पोर्शन आप देख पा रहे हो सब क्या है, इसकी बॉडी है। इसके बाद यहाँ पे मैंने एक सेक्शन लिखा है टाइटल का, तो यहाँ पे जो भी मैं लिखूंगा वो है ये, ये आप देख पा रहे हो इवन स्टेप कंप्यूटर एजुकेशन, तो ये उस टाइटल टैग की मदद से आता है। अब ये चीज तो आप समझ गए, सिंटैक्स है आपका बेसिकली। और अब इसी में हम कुछ कोड लिखते हैं, उसको सेव करते हैं और एग्जीक्यूट करके देखते हैं कि आउटपुट क्या आता है। तो ये हमारा सिंटैक्स है। सबसे पहले दोबारा से मैं लिखता हूं आपके सामने, यहाँ पे हमने लिखा HTML, ठीक है। उसके बाद हमारा दूसरा टर्म क्या होता है लिखने का, हेड। हेड को हमने क्या कर दिया, बंद कर दिया। इस हेड के अंदर मैं लिख रहा हूं टाइटल, ठीक है, और टाइटल मैंने डाल दिया फेसबुक। इस तरीके से मैंने एक टाइटल दे दिया। इसके बाद नीचे आते हैं और अगला जो मेन टैग है वो क्या है, बॉडी। ध्यान रहे जब टैग क्लोज करते हैं तो हम क्या यूज करते हैं, स्लैश। तो हमने लिखा बॉडी और इसके बाद हमने इसको बंद किया और यहाँ पे HTML का काम खत्म, तो हमने स्लैश देके HTML यहाँ पे डाल दिया। अब इस बॉडी के अंदर मैं लिख देता हूं welcome to the course of HTML, ये हमने लिखा। अब इसको कंट्रोल एस करते हैं, यानी कि सेव, और मैं इसे डेस्कटॉप पर सेव कर रहा हूं फिलहाल के लिए, और मैं यहाँ पे लिख रहा हूं इसका नाम ए बी, ए बी के नाम से सेव करेंगे हम। एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि ए बी लिखने के बाद आपको डॉट HTML, ये इसका एक्सटेंशन है। अगर आप डॉट HTML में सेव नहीं करोगे तो फिर ये प्रॉपर फाइल क्रिएट नहीं होगी। तो हम इसे सेव किस में करना है, डॉट HTML में। हमने इसे सेव किया। अब सेव कर दिया तो देखो थोड़ा सा यहाँ पे आपको डिफरेंस नजर आ रहा होगा जैसे सेव किया यहाँ पे। इसके बाद हम डेस्कटॉप पे आते हैं, देखो ये वाली फाइल है, एक क्रोम फाइल यानी कि एक वेब पेज में क्रिएट हो गई है।
हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप देखो, मैंने वहां पे टाइटल में फेसबुक लिखा था, जैसे यहाँ पे इवन स्टेप कंप्यूटर एजुकेशन आ रहा है, वैसे यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, फेसबुक। तो टाइटल की मदद से क्या आ रहा है, फेसबुक। और ये जो आपका welcome to the course of HTML, मैंने बॉडी टैग के अंदर लिखा था, ये आ रहा है बॉडी में। क्लियर हुआ? अब इसी को अगर मैं कॉपी पेस्ट कर दूं तो यही देखो पूरा भर जाएगा यहाँ पे। तो ये मैंने काफी सारा यहाँ पे डाल दिया। कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ पे आते हैं और इसे रिलोड करते हैं, और आप देखो पूरा का पूरा किस में आ रहा है, बॉडी टैग में आ रहा है। सो आई होप कि गाइस ये जो पहला वीडियो था जिसमें हमने HTML का इंट्रो समझा, HTML के बेसिक समझा और टेक्स्ट एडिटर और ब्राउजर का मिक्सअप समझा। सो आई होप कि ये जो वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके मुझे बताएं कि वीडियो आपको अच्छा लगा या नहीं। Thank you.